हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपना Aadhar card में mobile number kaise link कर सकते हैं। मतलब अगर आपके Aadhar card में पहले से mobile number जुड़ा हुआ नहीं है तो आप अपना Aadhar card में नया mobile number kaise जोड़ सकते हैं, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि आप अपना मोबाइल से ही किस प्रकार जो है Aadhar card में mobile number जोड़ सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, बिना स्किप किए हुए वीडियो को देखिए। वीडियो को अगर आप स्किप करते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि किस तरह से जो है आप Aadhar card में mobile number जोड़ सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको आगे बताते हैं। तो सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है अपने मोबाइल या लैपटॉप से। ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करना है U I D A I dot G O V dot in और उसके बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यू आई डी ए का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, unique identification authority of India, जो ऑफिशियल वेबसाइट, उसका होम पेज आपको यहाँ दिखाई देगा। ये वेबसाइट में आ जाना है। अगर इस वेबसाइट में आने में आपको कोई दिक्कत हो रही है तो इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से सीधे आप इस वेबसाइट में पहुँच जाइएगा। इसमें आने के बाद आपको जो है यहाँ पर एक लिखा हुआ है बुक एंड अपॉइंटमेंट, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहा है बुक एंड अपॉइंटमेंट का। यहाँ पर आपको प्रोसीड टू बुक यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख लीजिए, अगर आपका जो है आधार सेवा केंद्र जो दिखाई दे रहा है यहाँ से, वह आपका एरिया का दिखाई दे रहा है, तो अगर मिल रहा है तो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। अगर नहीं मिल रहा है तो नीचे यहाँ लिखा हुआ है book and appointment at register run Aadhaar Seva Kendra, यहाँ पर आपको एक प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट लिखा हुआ आ रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ आपका पहले से सिलेक्ट किया हुआ है इंडियन रेसिडेंट, ये रहने देना है। आपको mobile number ईमेल आईडी मिल रहा है तो आपको mobile number link करना है। यहाँ पर मोबाइल आईडी से आपको लॉगिन करना है, तो mobile number यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर ये कैप्चा कोड जो है ये फिल कर देना है और उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी मिलेगा, वो ओटीपी फिल करना है। तो चलिए आपको आगे बता देते हैं। तो सब कुछ डाल लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। सारा डिटेल्स डाल दिए हैं, mobile number डाल दिए हैं, यहाँ पर मोबाइल टिक किया हुआ है, कैप्चा कोड डाल दिए हैं। अब सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं। ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके पास ओटीपी भेजा जाएगा, जो नंबर आप दिए हैं उसमें एक ओटीपी भेजा जाएगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीपी सेंड, तो वो ओटीपी आपके मोबाइल पर भेज दिया गया है। वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है। चलिए फिल कर लेते हैं। आप मोबाइल पर जो आया है वो ओटीपी फिल करना है। यहाँ पर फिल करने के बाद आपको सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। करने के बाद आपके पास एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू एनरोलमेंट और अपडेट आधार लिख के आ रहा है। तो ये जो है ये दो ऑप्शन आ रहा है, तो आपको अपडेट आधार पर क्लिक करना है। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कुछ डिटेल्स डालना है, नाम डालना है, आधार नंबर फिल करना है और यहाँ पर आपको ये मोबाइल टिक करना है और प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो चलिए डाल लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। तो यहाँ पर नाम और आधार नंबर डालने के बाद आपको इंडियन रेसिडेंट ये टिक करना है। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर ऐड करना है, तो यहाँ पर मोबाइल टिक कर देना है। हम टिक कर लिए। अब प्रोसीड पर क्लिक करते हैं। प्रोसीड पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर एक पॉपअप शो होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है जो आप आधार नंबर दिए हैं वो सही है, आप एडिट करना नहीं चाहते हैं तो आपको ओके पर क्लिक करना है। एक बार चेक कर लीजिए जो आधार नंबर दिए हैं वो सही है कि नहीं। उसके बाद ओके पर क्लिक कर दीजिए। ओके पर क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपका नाम, आधार नंबर और मोबाइल नंबर शो होगा। तो ये मोबाइल नंबर जो है, अगर आप यही मोबाइल नंबर देना चाहते हैं जो लॉगिन करके आए हैं तो आपको सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। अगर दूसरा नंबर देना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एडिट करके डालना होगा। चलिए मेरे मेरे जो लॉगिन करके आए हैं उसी नंबर को डालना है, तो हम सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक नया पेज ओपन होगा। इस तरह का पेज दिखाई देगा। यहाँ पर आपको चेक मार्क पर टिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको टिक कर देना है और यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा, आपके पास दो ऑप्शन आएगा, बुक अपॉइंटमेंट और डाउनलोड रिसिप्ट। तो आपको जो है डाउनलोड रिसिप्ट पर क्लिक करके आपको जो रिसिप्ट मिला है उसको डाउनलोड कर लेना है और बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है। बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करने के बाद ये जो है आपको रिसिप्ट जो है वह आपको आधार सेवा केंद्र में जाकर जमा दे देना है। जब तक आप जमा नहीं देंगे तब तक आपको जो है आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा, क्योंकि ये जो है आपको आधार सेवा केंद्र में जाकर लाइन लगना नहीं है, आपको खाली जमा देना है, आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। लेकिन अगर आप जमा नहीं देते हैं तो अपडेट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास जो है तीन ऑप्शन दिया गया है, तो आपको जाकर लाइन लगना नहीं है, वहाँ पर सिर्फ जमा देना है, जो टाइम मिलेगा उसी टाइम में जाना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, आधार जो चल रहा है, आधार सेवा केंद्र जो है उनका सेंटर के नाम से आप सर्च कर सकते हैं, पिन कोड से आप स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पोस्ट ऑफिस और विलेज डालकर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप पिन कोड से सिलेक्ट कर लीजिए।
जैसे ही पिन डा-, पिन डालकर आप सर्च कीजिएगा, यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपको बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है। उसमें जैसे आप क्लिक कीजिएगा आपको स्लॉट यहाँ पर दिखाई देगा। अभी स्लॉट दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि अभी जो है स्लॉट अवेलेबल नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्लॉट जो है डेट दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पर डेट सिलेक्ट कर लेना है। दूसरा यहाँ पर जैसे 27 तारीख को हमको चाहिए तो 27 तारीख कल है, कल हमको किस टाइम चाहिए ना 10 बजे इतना टाइम दिया गया है, जो टाइम में आपको जाना है वो सिलेक्ट कर लेना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका अपॉइंटमेंट बुक हो जाएगा और उस टाइम जाकर आपको जमा दे देना है, आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। तो इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल से जो है मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।